Hello friends, welcome to Study Fusion. और दोस्तों आज एक बार फिर से हाजिर है नई वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं draughtsman MECHANICAL के skill test के बारे में, जो कि लिया गया था ISRO द्वारा। इसमें हम दोस्तों डिस्कस करेंगे वेरियस क्वेश्चंस जो कि skill test में पूछे गए थे। और एक बात दोस्तों ध्यान रखें कि ये जितने भी क्वेश्चन है ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, क्योंकि ISRO कभी भी skill test का क्वेश्चन पेपर आउट नहीं करता है। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होंगे वो मेमोरी बेस्ड हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हैं ISRO की LPSC unit के, जो कि एग्ज़ाम हुआ था जनवरी 2021 में। और यह जो skill test है दोस्तों ये पूरा का पूरा ऑटो कैड बेस्ड था। जैसा कि मैं पहले की वीडियोस में भी बता चुका हूँ, skill test को लेने के दो तरीके हैं। एक तो मैनुअल आपसे लिया जा सकता है जिसमें आपसे पेपर ड्राफ्टिंग करवाई जा सकती है, या फिर आपसे किसी सॉफ्टवेयर के ऊपर ड्राफ्टिंग करने के लिए दी जा सकती है। तो आज जितने भी हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये सभी हमें ऑटो कैड पे बनाने के लिए दिए गए थे। तो ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो था, draw snap head rivet and conical head rivet and show their dimensional properties. तो इस क्वेश्चन में बोला गया है snap head and conical head, ये दो टाइप की रिविट है, इनको हमें ड्रॉ करना है और उसकी डायमेंशनल प्रॉपर्टीज़ हमको शो करनी है। तो इसका दोस्तों आंसर क्या होगा, ये देखिए दोस्तों, ये है हमारी स्नैप हेड रिविट जिसमें हमें डायमेंशनल प्रॉपर्टीज़ भी बताई गई है। स्नैप हेड रिविट में अगर देखेंगे तो यह जो डाया है दोस्तों ये रिविट का डाया है, तो इसके हेड का जो हाइट होगा दोस्तों वो होगा 0.7 डी, और इसी प्रकार इसके हेड का जो डायमीटर हो जाएगा वो 1.6 टाइम ऑफ डायमीटर होगा। तो इस प्रकार से आपको ये रिविट शो करना है। और इसी प्रकार दोस्तों दूसरा है कोनिकल हेड रिविट, तो इसी प्रकार इसमें भी इसके हेड की सभी प्रॉपर्टीज़ दी गई हैं। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन में दोस्तों ये दो रिविट ड्रॉ करने के लिए हमें दिया गया था, जो कि हमें ऑटो कैड पे ड्रॉ करना था। तो इस प्रकार से हम ड्रॉ करके उसकी प्रॉपर्टीज़ को विद डायमेंशन शो कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो था दोस्तों draw thread profile and show root, crest, flank, major dia and minor dia. तो इसमें बोला गया है थ्रेड प्रोफाइल हमें ड्रॉ करना है और उसके जो various elements root, crest, flank, major dia, minor dia, ये उसमें हमें शो करना है। तो इस क्वेश्चन को दोस्तों कैसे करेंगे, ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार का आप एक बेसिक थ्रेड प्रोफाइल बना सकते हैं और इसमें आप वेरियस एलिमेंट्स इसके दिखा सकते हैं। जैसे दोस्तों ये दो पॉइंट जहाँ पे मीट करते हैं टॉप पोजीशन पे, ये होगा हमारा क्रेस्ट, और बॉटम में जहाँ पर ये मीट करते हैं ये होगा रूट, और रूट एंड क्रेस्ट को जो सरफेस ज्वाइन करता है वो हो जाएगा हमारा फ्लैंक, और जो मिनिमम डाया होता है उसी को माइनर डाया बोलते हैं, और जो मैक्सिमम डाया हमारे थ्रेड का होगा वो होगा हमारा मेजर डाया। तो इस प्रकार का डायग्राम हमें ऑटो कैड में ड्रॉ करना है।
ठीक है दोस्तों, बढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number three, show development of lateral surface of triangular pyramid whose axis is perpendicular to the base. Base side length is 40 mm, axis height is 100 mm। तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन को कैसे समझेंगे। इसमें बोला गया है कि हमारे पास एक ट्रायंगुलर पिरामिड है, ये लेफ्ट वाला डायग्राम आप देखेंगे, जिसका सेंटर एक्सिस है दोस्तों 100 mm और जिसके बेस का जो वन साइड का जो लेंथ है वो होगा हमारा 40 mm। तो इस पिरामिड का हमको बोला गया है कि लेटरल सरफेस का डेवलपमेंट करना है। तो दोस्तों लेटरल सरफेस क्या होगा, जब हम बेस को नेग्लेक्ट कर देते हैं तो बाकी जो फेसेस उसके बचते हैं उसको बोलते हैं हम लेटरल सरफेस। अगर क्वेश्चन में बोलता है ओनली डेवलपमेंट ऑफ पिरामिड, तो उसके साथ हमें बेस को भी हमें डेवलप करके दिखाना होगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ लेटरल बोला गया है तो हम बेस को यहाँ पर नेग्लेक्ट कर देंगे और उसकी तीन साइड्स को हम डेवलप करके उस पर ड्रॉ कर देंगे। तो ये जो राइट वाला जो दोस्तों डायग्राम है, इस प्रकार से हमें इसको डेवलप करके दिखाना है। इसके, इसके बेस का जो लेंथ है दोस्तों वो हमारा 40 है सभी में, तीनों में, और इसके सेंटर से जो एक्सिस की लेंथ है वो 100 है। तो इस प्रकार से हमें ये डायग्राम ड्रॉ करके दिखाना है। ठीक है, अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, question number four है draw view X and top view in third angle projection. तो दोस्तों इस टाइप का एक डायग्राम हमें दिया गया था। इस डायग्राम में मैंने डायमेंशन शो नहीं किए हैं, लेकिन क्वेश्चन पेपर में इसका सभी डायमेंशंस भी उसमें दिया गया था। तो ये जो व्यू एक्स हमें दिखाया गया है ये ड्रॉ करना है और उसके बाद इसका टॉप व्यू ड्रॉ करना है। तो दोस्तों इस टाइप का जो क्वेश्चन हो सकता है वो हमारा 20 से 30 मार्क्स का पूछा जाता है, और I think यह जो क्वेश्चन था ये 20 मार्क्स का था। तो इसमें हमें फ्रंट व्यू और टॉप व्यू दिखाना है, तो उसको हम कैसे ड्रॉ करेंगे दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये हमारा डायग्राम है और इससे हमने फ्रंट व्यू और टॉप व्यू यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाया है। और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसमें डायमेंशन भी ज़रूर शो करें, और अगर आपको लगता है कि आपके पास टाइम कम है तो आप डायमेंशंस को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी क्या है दोस्तों कि आपको डायग्राम ज़रूर ड्रॉ करना है। और इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन पूछा गया था वो ये था दोस्तों, देखिए draw assembly drawing of universal coupling, front view in full section and top view. यहाँ पे हमें यूनिवर्सल जॉइंट की पार्ट ड्राइंग्स हमें दे दी गई थी, और दोस्तों इसके बेस पे हमसे पूछा गया था कि हमें ड्रॉ करना है फुल सेक्शन में front view and top view. तो दोस्तों इसमें क्या होगा, फ्रंट व्यू हमारा फुल सेक्शन में होगा और टॉप व्यू हमारा किसी भी सेक्शन में नहीं आएगा, ये ध्यान देने वाली बात है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप काफ़ी इजीली कर सकते हैं। अगर आप पहले से कुछ असेंबली ड्राइंग्स, पार्ट ड्राइंग को देख के कर चुके हैं तो ईजिली आप इस क्वेश्चन को भी कर जाएंगे। तो दोस्तों इसका डायग्राम कैसा होगा वो एक बार देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारा फ्रंट सेक्शनल व्यू जो कि फुल सेक्शन में है, और उसके बाद ये है हमारा टॉप व्यू।
तो दोस्तों इस एग्ज़ाम में हमसे यूनिवर्सल जॉइंट की असेंबली ड्राइंग करने के लिए कहा गया था, और अगर आप वेरियस skill test में अगर जाएंगे तो एक क्वेश्चन आपको असेंबली ड्राइंग से रिलेटेड ज़रूर मिलेगा। दोस्तों इस क्वेश्चन में आप एक चीज़ और कर सकते हैं, आप यहाँ पे पार्ट लिस्ट रेडी करके और पार्ट लिस्ट के अकॉर्डिंग इसके पार्ट्स को नंबर दे सकते हैं, लाइक वन टू, और यहाँ पे पार्ट लिस्ट में उन नंबर्स को मेंशन कर सकते हैं। तो वो एक चीज़ और यहाँ पे की जा सकती है। तो दोस्तों बस यही हंड्रेड मार्क्स का एक क्वेश्चन पेपर था जो कि वहाँ पे दिया गया था, और चार से पाँच क्वेश्चन हमसे पूछे गए थे, जिसमें यही जो असेंबली ड्राइंग है यही आई थिंक फोर्टी मार्क्स का क्वेश्चन था। और जैसे कि आप जानते हैं ISRO में क्वालिफाइंग मार्क्स होता है skill test के लिए सिक्सटी परसेंट। यहाँ पे एक चीज़ बताना मैं भूल गया दोस्तों, इसका जो एग्ज़ाम का टाइम था दोस्तों वो था थ्री आवर्स, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। और अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आप इस एग्ज़ाम को वन एंड हाफ आवर में भी ख़त्म कर सकते हैं। तो टाइम का यहाँ पर कोई भी इशू नहीं है, काफ़ी टाइम हमें यहाँ पर दिया गया था, तो ईज़िली हम सभी ड्राइंग्स को अच्छे से रेडी कर सकते हैं। तो इसी टाइप के क्वेश्चन दोस्तों सभी skill test में पूछे जाते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग आप आगे के एग्ज़ाम्स के लिए अपनी तैयारी कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, इसे शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you and take care.